हेलो बच्चों, चलिए स्टार्ट करते हैं Exercise 14.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है। A survey was conducted by a group of students as a part of their environment awareness programme. एक सर्वे किया गया है कुछ स्टूडेंट्स के द्वारा जो कि उनका एनवायरमेंट अवेयरनेस प्रोग्राम के अंदर आता है। In which they collected the following data regarding the number of plants in 20 houses in a locality. अब घरों के अंदर प्लांट्स तो होते हैं, किसी में दो हों, किसी में चार हों, किसी का बड़ा घर है उसमें ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो उन्होंने डाटा कलेक्ट किया है कि जीरो से टू प्लांट्स कितने हाउसेज में मिले उनको, वन हाउस के अंदर। टू से फोर प्लांट्स जो थे वो कितने हाउसेज में मिले, टू हाउसेज में अं-, के अंदर। इस तरीके से उनके पास डेटा है। Find the mean number of plants per house. तो पर house mean number of plants हमें फाइंड आउट करने हैं। इस क्वेश्चन के टू मेथड्स मैं आपको करवा चुका हूं, डायरेक्ट मेथड भी और एज्यूम मीन मेथड भी। इस वीडियो में करेंगे Step Deviation Method किस तरीके से यूज किया जाता है। लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा आपस में तीनों वीडियोज का। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमें ये कॉलम दे रखी है, ये हमें एक्सआई दे रखी है, बट यहां पे हमें डेटा इंटरवल की फॉर्म में है, कोई फिक्स वैल्यू हमारे पास नहीं है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहां से पहले हमें एक्सआई निकालना पड़ेगा। किसके इक्वल होता है, lower class plus upper class divided by two. मतलब ये होती है हमारी लोअर क्लास, ये होती है उसकी अपर वैल्यू, मतलब अपर क्लास। दोनों को ऐड करेंगे और किससे डिवाइड करेंगे बच्चों, टू से। मतलब क्या होता है, इन दोनों की मिड वैल्यू ली जाती है, बीच की वैल्यू। तो जीरो और टू की बीच की वैल्यू क्या होगी, वन, वो भी वन आएगी। देखो जीरो प्लस टू करेंगे टू, टू को टू से डिवाइड किया कितना आ गया, वन। फिर टू और फोर की मिड वैल्यू क्या होगी, थ्री। इनको ऐड करके टू से डिवाइड भी कर सकते हैं। फोर और सिक्स की मिड वैल्यू क्या होगी, फाइव। फिर हमारी क्या होगी, सेवन, फिर होगी नाइन, फिर होगी इलेवन और फिर होगी हमारी थर्टीन। तो ये हो गई हमारी सारी वैल्यूज, एक्स आई हमारे पास आ चुका। समझ में आ गई बात। अब बात आती है मेन क्या है। अब हमें क्या करना होता है, एक वैल्यू को एज्यूम करना पड़ता है। तो वो हम क्या करते हैं, एक्स आई की वैल्यूज में से कोई भी मिड वैल्यू पिक कर लेते हैं। जैसे सेवन देखो, सेवन के ऊपर भी तीन वैल्यूज हैं, सेवन के नीचे भी तीन वैल्यूज हैं, तो सेवन हमारी मिड वैल्यू बन रही है। अगर आप फाइव को लेके चलोगे ना आंसर फिर भी ठीक आएगा, नाइन को लेके चलोगे आंसर फिर भी ठीक आएगा, ठीक है। बट मिड वैल्यू लेंगे तो हमारी कैलकुलेशन थोड़ी सी इजी हो जाती है। तो ए इज इक्वल टू क्या मान लिया हमने, सेवन। अब बात आती है Step Deviation Method की। Step Deviation Method, deviation method सबसे पहले, पहले हम क्या करेंगे, अपना फॉर्मूला राइट डाउन करेंगे। किसके इक्वल होता है बच्चों, X bar is equal to A plus sigma F I U I divided by sigma F I multiply by H.
अब फॉर्मूला तो पता है हमें, अब इन सारी वैल्यूज का पता होना चाहिए, तभी तो हम एक्स बार निकाल सकते हैं, अपना मीन निकाल सकते हैं। तो भाई देखो यहां पे सबसे पहले हमें चाहिए यू आई। अब ये यू आई क्या होता है? यू आई होता है बच्चों X I minus A divided by H. H क्या होता है? हाइट ऑफ इंटरवल, मतलब upper class minus lower class करके देख लो कितने का डिफरेंस है। टू में से जीरो गया टू, तो टू हमारा क्या है? इंटरवल है सभी का। देखो टू टू का गैप है ना सभी में, तो एच की वैल्यू क्या हो गई हमारे पास? टू। अब यहां पे यू आई निकाल लो। सबसे पहले देखो एक्स आई की वैल्यू क्या है हमारी? वन, माइनस में क्या करना है हमें, ए की वैल्यू सेवन है, डिवाइडेड बाय क्या करना है? टू करना है। तो एक वैल्यू हम निकाल के दिखाते हैं यहाँ पे, one minus seven divided by two, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे माइनस सिक्स बाई टू, मतलब कितना आ गया माइनस का थ्री। तो ये आ गया मेरा माइनस का थ्री। फिर हमें क्या करना है, थ्री माइनस सेवन करेंगे माइनस फोर, माइनस फोर को टू से डिवाइड करेंगे माइनस का टू आएगा, ये आएगा फिर माइनस वन, फिर जीरो आएगा, ये वन आएगा, फिर टू आएगा, फिर थ्री आएगा। एक ऑर्डर में ही वैल्यू आती है आपकी। आ गई बात यू आई की समझ में। फिर हमें क्या निकालना है, एफ आई यू आई की मल्टीप्लीकेशन चाहिए भाई। एफ आई ये रहा हमारे पास, फ्रीक्वेंसी नंबर ऑफ हाउसेज, और ये यू आई है, इनकी मल्टीप्लीकेशन कर लेंगे। ध्यान से करना, वन की माइनस थ्री से मल्टीप्लाई की माइनस थ्री, टू की माइनस टू से की तो माइनस का फोर, वन की माइनस से की तो माइनस वन, फाइव की जीरो से की तो जीरो, सिक्स की वन से की तो सिक्स, टू टू जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन। अब इसका चाहिए हमें सम, तो यहां पे क्या करेंगे, sigma F I U I is equal to negative values का सम अलग करो बच्चों, माइनस थ्री और माइनस फोर कितना हो गया, माइनस सेवन और माइनस वन माइनस एट आ गया, यहां पे ऐसे लिख लो छोटा सा। फिर नाइन और फोर कितना हो गया हमारा थर्टीन, थर्टीन और सिक्स क्या हो गया नाइनटीन, नाइनटीन में से एट गया तो कितना बचा इलेवन, हमारे पास यहां पे इनका सम आ गया। एक्स आई की वैल्यूज देखो, ओ सो एफ आई का सम, डिनोमिनेटर में हमें सम ऑफ एफ आई चाहिए, तो वो कितना आ जाएगा हमारा sigma F I is equal to क्या होगा ट्वेंटी। वैल्यूज को क्या करते हैं पुट कर लेते हैं। X bar is equal to A की वैल्यू थी हमारी सेवन प्लस में summation of F I U I कितना है eleven divided by summation of F I कितना है ट्वेंटी और मल्टीप्लाई बाय एच कितना है बच्चों हमारा टू है। बस करो simplify, X bar is equal to seven plus eleven two जा ट्वेंटी टू या फिर टू वन जा टू, टू टेन जा, ये आ गया। नीचे टेन है हमारा, एक जीरो है, तो यहां पे कितने के बाद पॉइंट आ जाएगा, एक डिजिट के बाद, तो ये क्या बन गया हमारा one point one. X bar is equal to क्या बन गया सेवन प्लस वन पॉइंट वन, तो x bar is equal to क्या आ गया मेरा eight point one. This is the answer. Mean number of plants आ गए हमारे पास। नंबर सेकंड देखते हैं क्या है।
इस क्वेश्चन को इस वीडियो में हम Step Deviation Method से करेंगे। अदर टू मेथड्स डायरेक्ट और एज्यूम मीन मेथड मैंने करवा दिए हैं, वीडियो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगी, आई बटन पे भी मिल जाएगी। तो देखते हैं Step Deviation से हम इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। एक और बात, एग्जाम में जो भी मेथड पूछा जाए आपको उसी से करना है, ऐसा नहीं है कि अपनी मनमानी चलेगी, पूछा उसमें एज्यूम मीन मेथड है और करके आ गए आप डायरेक्ट मेथड से, आपके मार्क्स कट। तो इसलिए तीनों मेथड आपको अच्छे से आने चाहिए, इसलिए मैं बार-बार आपको बता रहा हूं, तीनों मेथड से क्वेश्चंस करवा रहा हूं आपकी हेल्प हो सके। आप भी अपने चैनल Nexa Classes को सपोर्ट कीजिए। देखो क्वेश्चन क्या है, consider the following distribution of daily wages of 50 workers of a factory. किसी एक फैक्ट्री के अंदर 50 वर्कर्स को डेली सैलरी मिलती है और उसका डाटा हमें यहां पे मेंशन किया गया है। Find the mean daily wages of the workers of the factory by using appropriate method. तो हमें इस सैलरी का हमें क्या करना है, मीन फाइंड आउट करना है डेली वेजेस का। तो Step Deviation Method से कैसे करेंगे चलो देखते हैं। सबसे पहले चलो अपनी फर्स्ट कॉलम पे हमें क्या दे रखा है, डेली वेजेस इंटरवल की फॉर्म में दे रखा है कि मतलब जिसकी सैलरी 500 से 520 के बीच में है, कितने वर्कर मिले उनको, 12। 520 से फोर, 540 सैलरी कितने वर्कर्स की मिली, 14 की। इस तरीके से डाटा है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, अपना एक्सआई फिक्स वैल्यू निकालनी पड़ेगी। वो कैसे निकलती है, lower class plus upper class divided by 2। 500 और 520 को जोड़ेंगे, ऐड करेंगे, 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, 510 आएगा। या फिर इनकी मिड वैल्यू लेते चले जाओ, 520 और 540 की मिड वैल्यू क्या होगी, 530, फिर 550, फिर 570, फिर हमारी क्या आएगी, 590। आ गई सारी वैल्यूज। अब हमें क्या करना है, Step Deviation Method लगाना है। तो पहले हम फॉर्मूला लिखेंगे, Step Deviation Method. Step Deviation Method में X bar is equal to कैसे निकलता है हमारा बच्चों, A plus sigma F I U I divided by sigma F I multiply by H. ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। कैसे करेंगे यहां पे देखो, सबसे पहले यू आई क्या है, यू आई कैसे निकले, उससे पहले हमें ए का भी पता होना चाहिए, ए क्या है। ए होती है बच्चों हमारी एज्यूम्ड वैल्यू, जो कि हम एक्स आई की मिड वैल्यू एज्यूम करते हैं। अब मिड में वैल्यू क्या है हमारी 550, तो ए को मान लिया हमने 550, एज्यूम किया है ये, ठीक है। अब हमें निकालना है यू आई। यू आई किसके इक्वल होता है, हमारा फॉर्मूला होता है X I minus A divided by H. क्या होता है formula, X I minus A divided by H. अब यहां पे ए तो आ गया हमारा 550, एच क्या है, हाइट ऑफ क्लास, इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है 20 का, तो सब में डिफरेंस 20 का, तो एच इज इक्वल टू हो गया हमारा 20। अब यू आई निकाल के दिखाते हैं आपको पहली वाली वैल्यू का। एक्स आई क्या है हमारा यहाँ पे 510 माइनस ए की वैल्यू क्या मानी थी 550 और अपॉन में एच की वैल्यू क्या है हमारी 20, तो कितना आ गया यहाँ पे माइनस का 40 बाई 20 करेंगे तो कितना आ गया माइनस का 2, ये आ गया। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आएगा माइनस का 1, फिर आएगा 0, फिर आएगा 1, फिर आएगा 2। थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लोगे ना, सारी कैलकुलेशन करने की जरूरत भी नहीं है, आपको पता लग जाएगा ऑर्डर में वैल्यू आती है। फिर हमें क्या चाहिए, एफ आई यू आई की मल्टीप्लीकेशन चाहिए, एफ आई की, और ये हमारी फ्रीक्वेंसी है और ये हमारी यू आई की वैल्यूज आ गई। इनकी मल्टीप्लीकेशन ध्यान से करेंगे, 12 की माइनस टू से करो माइनस का 24, 14 की माइनस वन से की तो माइनस का 14, 8 की 0 से की तो हमारी 0, 6 की 1 से की तो 6, 10 की 2 से की तो 20। इनका सम देखते हैं, summation of F I U I क्या आएगा। देखो बच्चों ये नेगेटिव वैल्यूज हैं अलग ऐड करो, पॉजिटिव वैल्यूज को अलग ऐड करो। इनका सम कितना आ रहा है हमारा 26 और इनका सम कितना आ रहा है हमारा माइनस का 38। माइनस के 38 में से माइनस का 26 गया तो कितना बचा बच्चों हमारा, ये आ गया माइनस का 12। कितना आ गया सम, माइनस का 12। समेशन ऑफ एफ आई चाहिए, डिनोमिनेटर में ये रहा, sigma F I is equal to क्या आएगा 50। सारी वैल्यूज आ गई, पुट कर दो फॉर्मूले में। तो X bar is equal to किसके हो गया मेरा, ए प्लस ए मतलब 550 प्लस में sigma F I U I कितना आया है माइनस का 12 डिवाइडेड बाय क्या करना है, एफ आई कितना है हमारा समेशन एफ आई 50 और एच की वैल्यू क्या है बच्चों 20, 0 से 0 कैंसिल, तो X bar is equal to क्या आ गया 550 माइनस ट्वेल्व टू जा 24 डिवाइडेड बाय 5। सिंप्लीफाई करो, X bar is equal to क्या आ गया 550 माइनस 24 को 5 से डिवाइड करो, 5 4 जा 20, फिर 40 हो गया तो 4.8। तो X bar is equal to क्या आ गया 550 में से 4.8 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आ गया 545.2। This is the mean value of daily wages. Question number third देखते हैं क्या है। The following distribution shows the daily pocket allowance of children of a locality. यहाँ पे जो डेटा हमें गिवन है वो क्या गिवन है, daily pocket allowance of children का गिवन है, मतलब उनको डेली मिलने वाली पॉकेट मनी का। ठीक है, खुश हो जाओ इस पे। Mean pocket allowance is rupees 18 और उनको डेली जो मीन पॉकेट अलाउंस है वो 18 रुपीज मिलता है। Find the missing frequency F, तो हमें इस मिसिंग फ्रीक्वेंसी एफ की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। इसके दो मेथड हम प्रीवियस वीडियोज में कर चुके, लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा, डायरेक्ट मेथड और अज्यूम मीन मेथड का। हम इस क्वेश्चन को अब इस वीडियो में करेंगे Step Deviation Method से। तो कैसे करना है चलिए देखते हैं।
सबसे पहले डेटा देखो हमें क्या दे रखा है। हमें डेटा इंटरवल की फॉर्म में गिवन है बच्चों, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले एक्स आई की वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ेगी। कैसे निकलती है, lower class plus upper class divided by two करके, या फिर इनकी मिड वैल्यू लेके। 11 और 13 की मिड वैल्यू क्या होगी, 12। 13 प्लस 15 किया 28 को 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, 14। ऐसे कर लो, कोई भी तरीके से कर सकते हो। फिर क्या आएगी 16, फिर आएगी 18, फिर आएगी 20, फिर 22 और फिर आएगी 24। ये आ गई मेरे पास एक्स आई की वैल्यूज, ठीक है। अब दूसरा काम क्या है, हमें करना है Step Deviation Method से। तो हम लिखेंगे अपना formula step deviation. Step deviation का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, X bar is equal to, क्या फॉर्मूला होता है, जल्दी सोचो, मेरे से पहले आपको पता होना चाहिए, A plus sigma F I U I divided by sigma F I multiply by H. इसको समेशन भी बोलते हैं, कमेंट करके ये मत बोलना सर इसको सिग्मा नहीं समेशन बोलते हैं, मुझे पता है दोनों का मीनिंग सेम होता है, सम। अब यहां पे देखो बच्चों, एक तो ए है, एक यू आई है, एक एच है। इन तीनों की वैल्यूज अगर मुझे मिल जाए तो मैं अपने फॉर्मूले के अंदर पुट करके इजीली सोल्व आउट कर सकता हूं, ठीक है। सबसे पहले ए क्या होता है, ए होती है एज्यूम्ड वैल्यू। जो एक्स आई है इसके बीच में से हम कोई भी वैल्यू को मान लेते हैं कि वो हमारा मीन होगा। तो हमने क्या किया, यहां से तीन वैल्यू ऊपर से छोड़ दी, तीन नीचे से, 18 हमें बीच में दिख रहा है तो इसको मान लिया हमने ए। आप 16 और 20 मान के भी क्वेश्चन कर सकते हो, आंसर सेम आने वाला है, ठीक है, बट इससे हमारी कैलकुलेशन थोड़ी इजी हो जाएगी। अब बात करते हैं यूआई कैसे निकले। ui is equal to होता है बच्चों X I minus A divided by H, ठीक है। एक्स आई की ये वैल्यूज है हमारी, इसमें से हमें ए की वैल्यू सब्ट्रैक्ट करनी है और एच से डिवाइड करते जाना है, तो यू आई की वैल्यूज आती चली जाएंगी। अब ये एच क्या है, एच होता है हाइट ऑफ क्लास, मतलब इनमें डिफरेंस देखो, 13 में से 11 गया टू, टू का डिफरेंस है, 15 में से 13 गया 2 का डिफरेंस है, तो हमारे पास मिल गया एच इज इक्वल टू भाई 2 है हमारे पास, और ए की वैल्यू क्या आई है हमारी 18, ये माननी थी हमने। रखो भाई X I minus A, X I क्या है हमारा 12, 12 में से 18 गया माइनस का 6, माइनस के 6 को 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा माइनस का 3। आएगा या नहीं आएगा, एक बार एक सोल्व करके दिखाता हूं मैं आपको, ध्यान से देखो। सोल्व करेंगे यहां पे एक्स आई की वैल्यू क्या है बच्चों 12 माइनस ए की वैल्यू क्या है 18 और एच की वैल्यू क्या है हमारी 2, तो 12 में से 18 गया माइनस का 6 बाय 2 करेंगे तो कितना आ गया माइनस का 3, तो माइनस का 3 तो लिया है मैंने। फिर अगले स्टेप में 14 माइनस 18 करेंगे माइनस का 4, माइनस के 4 को 2 से डिवाइड करेंगे माइनस का 2, फिर आएगा माइनस 1, फिर आएगा 0, फिर आएगा 1, फिर आएगा 2, फिर आएगा 3, ऐसे ही एक ऑर्डर में आएंगे। आ गई वैल्यूज। नेक्स्ट स्टेप क्या करना है हमें, ध्यान से देखो अपने फॉर्मूले के ऊपर, एफ आई यू आई की मल्टीप्लीकेशन चाहिए भाई, तो निकाल लो एफ आई की और यू आई की मल्टीप्लीकेशन। ये एफ आई फ्रीक्वेंसी है, ये यू आई है, फिंगर रख के करेंगे सेवन की माइनस थ्री से मल्टीप्लाई माइनस का ट्वेंटी वन, फिर सिक्स की माइनस टू से करेंगे माइनस का ट्वेल्व, नाइन की माइनस से करेंगे माइनस नाइन, थर्टीन की जीरो से करेंगे तो जीरो, एफ की वन से करेंगे तो एफ, फाइव की टू से की तो फाइव टू जा टेन, फोर थ्री जा ट्वेल्व। इनका सम देखो क्या होगा, ट्वेंटी टू प्लस एफ, टेन और ट्वेल्व ट्वेंटी टू प्लस एफ। इनका सम देखो नेगेटिव वैल्यूज हैं, ट्वेंटी वन और नाइन कितना हो गया मेरा थर्टी, थर्टी और ट्वेल्व क्या हो गया माइनस का फोर्टी टू। इन दोनों का सम देख लो, माइनस का फोर्टी टू और प्लस का ट्वेंटी टू, तो कितना बचेगा माइनस का ट्वेंटी। तो यहां पे क्या आ जाएगा, summation of F I U I is equal to F minus twenty बच गया हमारे पास। ठीक है, अब हमें डिनोमिनेटर में चाहिए समेशन ऑफ एफ आई, यहां से हमारा समेशन ऑफ एफ आई निकलेगा, वो कितना आएगा हमारा फोर्टी फोर प्लस एफ, ये आ गया। अब इन वैल्यूज को क्या करना है, हमें पुट कर लेना है। देखो ध्यान से, एक्स बार की वैल्यू हमें क्या दे रखी है क्वेश्चन के अंदर एटीन, मीन हमें ऑलरेडी दे रखा है, तो एटीन इक्वल टू ए की वैल्यू हमारे पास एटीन है प्लस में sigma F I U I कितना है बच्चों, F minus twenty divided by sigma F I कितना है forty four plus F multiply H की वैल्यू क्या है टू। ठीक है, अब यहां पे एटीन को इस तरफ लेके आओ तो एटीन माइनस एटीन क्या हो गया जीरो इज इक्वल टू टू की एफ से मल्टीप्लाई करो टू एफ माइनस टू की ट्वेंटी से की तो forty divided by forty four plus F. अब फोर्टी फोर प्लस एफ की जीरो से मल्टीप्लाई होगी तो जीरो हो जाएगा ये, इससे इससे मल्टीप्लाई करके जीरो, तो हमारा क्या आ गया two F minus forty equal to zero और टू एफ इज इक्वल टू क्या आ गया फोर्टी और एफ इज इक्वल टू क्या आ जाएगा फोर्टी बाई टू, टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आ गया ट्वेंटी। और हमारी एफ की जो वैल्यू हमने फाइंड आउट करनी थी वो कितनी आ गई बच्चों twenty. This is the answer. Question number four देखते हैं क्या है। Thirty womens were examined in a hospital by a doctor and the number of heartbeat per minute were recorded and summarise as follow. यहाँ पे क्या कहा है, थर्टी वुमेन्स का चेकअप किया गया है डॉक्टर्स के द्वारा किसी हॉस्पिटल में और उनकी हार्ट बीट का डेटा हमें यहाँ पे टेबुलर फॉर्म में दे दिया। Find the mean heart beat per minute for these womens choosing a suitable method. तो आपको एक मेथड यूज करके इस डेटा का मीन फाइंड आउट करना है। ठीक है, दो मेथड मैं आपको करा चुका हूं, आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा डायरेक्ट और एज्यूम मीन का। Step Deviation Method से हम इस क्वेश्चन को करने वाले हैं क्योंकि एग्जाम में कोई भी मेथड आ सकता है। सबसे पहले देखो हमें ये डेटा जो दे रखा है एक्स आई, ये हमें इंटरवल की फॉर्म में दे रखा है, तो हमें चाहिए क्या, इसकी एक फिक्स वैल्यू चाहिए, तो हम पहले निकालेंगे fix value. X I is equal to क्या होगा, lower class plus upper class divided by two.
अब यहाँ पे 65 और 68 को ऐड करना है और 2 से डिवाइड करना है, तो क्या आएगा मेरा 66.5 आएगा। अगली वैल्यू को फिर ऐड करेंगे, 2 से डिवाइड करेंगे, टाइम बहुत ज्यादा लगने वाला है, ठीक है, आसान तरीका समझो। अब यहाँ पे डिफरेंस क्या है, हर एक में तीन तीन का डिफरेंस है, 65 और 68 में 3 का डिफरेंस, आगे भी 3 का डिफरेंस। तो करना क्या है, इसमें 3 3 ऐड करते चले जाओ। 66 में 3 ऐड किया 69.5 हो जाएगा, फिर 3 ऐड करेंगे 72.5 हो जाएगा, फिर 3 ऐड करेंगे 75.5 हो जाएगा, फिर 78.5, फिर 81.5, फिर लास्ट में 84.5। ये वैल्यूज आ गई मेरे पास सारी की सारी। आ गई बात समझ में। अब हम लिखेंगे सबसे पहले अपना Step Deviation का फॉर्मूला। Step Deviation Method का फॉर्मूला क्या होता है वो राइट डाउन करेंगे यहाँ पे। X bar is equal to क्या होता है बच्चों हमारा Step Deviation Method के अंदर, A plus sigma F I U I divided by sigma F I multiply by H, इसको हम सम्मेशन भी बोलते हैं, ठीक है। ये आ गया मेरा फॉर्मूला। अब हम मुझे क्या चाहिए, ए की वैल्यू चाहिए, यू आई की वैल्यू चाहिए और एच की वैल्यू चाहिए, तभी तो मैं अपने आंसर निकाल सकता हूं, सोल्व आउट कर सकता हूं अपने क्वेश्चन को। तो एक्स आई के अंदर ए की वैल्यू क्या होती है, ए होती है बच्चों हमारी एज्यूम की हुई वैल्यू। जो भी एक्साइज हैं इनके अंदर ए की वैल्यू मान लेते हैं, कोई भी मिड वैल्यू को हम ए एज्यूम कर लेते हैं। ये हो गया हमारा ए, ठीक है। ए क्या होता है, एज्यूम की हुई मीन वैल्यू, ये मान लिया हमने मीन, ए की वैल्यू आ गई। अब यू आई कैसे निकले, U I is equal to क्या होता है, X I minus A divided by H. अगर एक्स आई की वैल्यूज में से हम ए की वैल्यू को सब्ट्रैक्ट करें और एच से डिवाइड कर दें तो हमारे पास आता है यू आई, ठीक है। अब देखते हैं यू आई कैसे निकलेगा। सबसे पहले हम एच देख लेते हैं। एच क्या होता है, इनके बीच का डिफरेंस, जो भी इंटरवल दे रखे हैं, 3 का डिफरेंस है तो एच इज इक्वल टू क्या है हमारा 3, ए इज इक्वल टू क्या है हमारा 75.5। तो यू आई देखते हैं कैसे निकलेगा। सबसे पहले देखो यहाँ पे एक्स आई की वैल्यू क्या है 66.5, तो यहाँ पे हम निकाल के दिखाते हैं एक बार। 66.5 माइनस ए की वैल्यू क्या है 75.5 डिवाइडेड बाय एच की वैल्यू क्या है बच्चों 3। 66.5 में से 75.5 गया माइनस का 9, माइनस 9 को 3 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा माइनस का 3, तो ये आ गया माइनस का 3। फिर आएगा यहाँ पे माइनस का 2, फिर आएगा माइनस 1, फिर आएगा 0, फिर आएगा 1, फिर आएगा 2, फिर आएगा 3। करके देख लेना, बट ये ऑर्डर में ही आते हैं। दो तीन क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे ना, बार बार कैलकुलेशन की आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब उसके बाद हमें क्या निकालना है, F I U I. F I की ये फ्रीक्वेंसी है, यू आई ये है, इनकी मल्टीप्लाई करनी है बच्चों। 2 की माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करो, फिंगर रख के करना है ऐसे, गलती नहीं होगी। 2 की माइनस थ्री से करेंगे माइनस सिक्स, फोर टू जा माइनस एट, थ्री वन जा माइनस थ्री, एट की जीरो से की जीरो, सेवन वन जा सेवन, फोर टू जा एट, टू थ्री जा सिक्स।
अब इसका क्या चाहिए, न्यूमरेटर में सम चाहिए, तो sigma F I U I, देखते हैं क्या आता है। नेगेटिव वालों को अलग ऐड कर लो इनको, सिक्स और एट फोर्टीन और थ्री माइनस का सेवनटीन, इनको ऐड करो क्या आएगा, सेवन और एट फिफ्टीन और सिक्स कितना हो गया हमारा, फिफ्टीन और सिक्स हो गया ट्वेंटी वन। तो सम जो आया वो कितना आ गया बच्चों हमारा फोर आ गया, क्योंकि पॉजिटिव वैल्यू बड़ी है। डिनोमिनेटर में चाहिए हमें समेशन एफ आई, इनका सम देख लेते हैं, सिग्मा एफ आई, कितनी वुमेन्स का डाटा है थर्टी का, तो थर्टी आएगा summation of F I. Value put करते हैं अब अपनी, X bar is equal to A की वैल्यू क्या थी सेवेंटी फाइव पॉइंट फाइव प्लस में summation of F I U I कितना है बच्चों four divided by summation of F I कितना है थर्टी मल्टीप्लाई एच की वैल्यू क्या है थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री टेन जा थर्टी, तो X bar is equal to क्या आ गया seventy five point five, four upon ten है, टेन है तो एक जीरो है तो एक के बाद हमारा पॉइंट आ जाएगा, तो ये क्या बन गया जीरो पॉइंट फोर, तो X bar is equal to क्या आ गया seventy five point nine. This is the mean heart beat, this is the answer. Question number fifth देखते हैं क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बड़े ध्यान से समझना है। दो मेथड, डायरेक्ट मेथड और एज्यूम मीन मेथड मैं इसके करवा चुका हूं, आई बटन पे लिंक मिल जाएगा। ये मेथड हम करेंगे Step Deviation Method, किस तरीके से करेंगे चलिए देखते हैं। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो इस पे हम मार्क कर देते हैं आईएमपी। क्यों इंपॉर्टेंट है अभी पता लग जाएगा। In a retail market fruit vendors were selling mangoes kept in packing boxes. Boxes के अंदर मैंगोज रखे हैं, फ्रूट वेंडर उनको सेल कर रहा है। These boxes contain varying number of mangoes, हर एक बॉक्स के अंदर अलग अलग अमाउंट में मैंगोज रखे हुए हैं। The following was the distribution of mangoes according to the number of boxes. तो हमें यहाँ पे नंबर ऑफ बॉक्सेज के अकॉर्डिंग नंबर ऑफ मैंगोज का डेटा हमें गिवन है, तो इसका mean number of mangoes पर बॉक्सेज हमने फाइंड आउट करना है। तो कैसे किया जाए, देखो ध्यान से। सबसे पहले हमारा ध्यान जाता है अपने डेटा के ऊपर। हमें डेटा जो दे रखा है इंटरवल की फॉर्म में दे रखा है और ये डेटा हमारा कॉन्टिन्यूअस डेटा नहीं है, इसीलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अब कैसे पता चला कि सर ये कॉन्टिन्यूअस डेटा है या नहीं है? इंटरवल के अंदर अपर क्लास और अगले वाले इंटरवल की लोअर क्लास को मैच करके देख लो। यहां पे 52 है, यहां 53 है, मैच नहीं हो रही है, तो इसके बीच में वन का गैप है, तो इसलिए ये डाटा डिसकंटिन्यूअस है। इसको हमें सबसे पहले कॉन्टिन्यूअस डेटा में कन्वर्ट करना पड़ेगा। कैसे करते हैं ध्यान से देखो। नंबर ऑफ मैंगोज, इस इंटरवल को हम चेंज करेंगे अपना कॉन्टिन्यूअस डेटा में। कैसे होता है, जितने का भी इनके बीच में डिफरेंस हो अपर क्लास और लोअर क्लास के बीच में, उसको टू से डिवाइड कर लो। अब यहां पे 52 और 53 में कितने का गैप है बच्चों, वन का। वन को हम टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 0.5 आएगा। तो 0.5 को हमें क्या करना है, लोअर क्लास में से सब्ट्रैक्ट करना है और अपर क्लास में ऐड कर देना है। 50 में से 0.5 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा, 49.5।
और 52 में ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा? 52.5। अगले पे करके देखो, 53 में से 0.5 सब्ट्रैक्ट करो बच्चों तो 52.5 और इसमें ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा? 55.5। अब ध्यान से देखो, इसकी अपर क्लास और इसकी लोअर क्लास मैच कर गई ना, तो अब डाटा हमारा क्या है? कॉन्टिन्यूअस बनता जा रहा है। अगर यहां पे 2 का डिफरेंस होता, 2 को भी 2 से डिवाइड करते 1 बन गया, तो 1 को लोअर क्लास से सब्ट्रैक्ट करते अपर क्लास में ऐड करते। 3 का डिफरेंस होता तो 1.5 को ऐड सब्ट्रैक्ट करते, 4 का डिफरेंस होता तो हम 2 को ऐड या सब्ट्रैक्ट करते। आ गई बात समझ में? रटना नहीं है किसी भी चीज को कि आपको ऐसा क्वेश्चन दिखा तो 0.5 ऐड सब्ट्रैक्ट करेंगे, नहीं, हमें बस कॉन्टिन्यूअस डेटा बनाना है, वो मैंने तरीका बता दिया है। नेक्स्ट क्या बनेगा यहाँ पे 55.5 और 58.5, फिर क्या बनेगा यहाँ पे 58.5, 61 में ऐड करेंगे तो 61.5, फिर यहाँ पे 61.5 और 64.5 डेटा आ गया। अब हमें चाहिए xi की वैल्यू, क्योंकि xi की फिक्स वैल्यू तो यहाँ पे नहीं है, किस किसके इक्वल होती है? Lower class plus upper class divided by 2। अब इस इंटरवल को हमारा कोई काम नहीं है, इसको भूल जाना है। अब ये इंटरवल काम करेगा। इन दोनों को ऐड करो, 2 से डिवाइड करो, दोनों को ऐड किया 102, 102 को 2 से डिवाइड किया 51। फिर 3 3 का डिफरेंस है ना इनके बीच में, तो 3 ऐड करते चले जाओ, इसमें आ जाएगा 54, फिर आ जाएगा 57, फिर आ जाएगा 60 और फिर आ जाएगा 63। अब हम यहां पे यूज कर रहे हैं अपना step deviation method. Step deviation, सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपना फॉर्मूला राइट डाउन करेंगे, किसके इक्वल होता है, X bar is equal to A plus sigma F I U I divided by summation F I, उसको सिग्मा भी बोलते हैं, समेशन भी बोलते हैं, मल्टीप्लाई बाय एच। अब ये वैल्यूज हैं क्या, ध्यान से देखो। ए होती है हमारी एज्यूम्ड वैल्यू, बीच वाली वैल्यू को हम कर लेते हैं एज्यूम, ये हो गया हमारा ए। आप 54 और 60 को मान के करोगे तब भी आंसर आ जाएगा, ठीक है, बट मिड वाली वैल्यू लोगे तो आपका आंसर जो है कम कैलकुलेशन में आएगा। ए की वैल्यू आ गई। एच होती है हाइट ऑफ क्लास इंटरवल की, कितने का गैप है, 3 का है, तो ए हमारा हो गया 57, एच हो गया हमारा 3। इसको नहीं देखना है कहीं, ये देखो सर 2 का गैप था, ये हमारा इंटरवल है। अब एच भी आ गया। अब चाहिए यू आई। यू आई किसके इक्वल होता है बच्चों, X I minus A divided by H. जो भी ए मानना है ना उसको एक्स आई में से सब्ट्रैक्ट करेंगे और एच से डिवाइड कर लेंगे। देखो ध्यान से, एक्स आई की जगह 51 रखा, 51 माइनस में 57 कितना आएगा, माइनस सिक्स, माइनस सिक्स को 3 से डिवाइड किया तो कितना आएगा, माइनस का 2। फिर 54 रखा एक्स आई की जगह, 54 माइनस 57 कितना हो गया, माइनस थ्री, माइनस थ्री को 3 से डिवाइड किया तो माइनस वन, फिर आएगा 0, फिर आएगा 1, फिर आएगा 2।
क्लियर। फिर क्या चाहिए, एफ आई यू आई की मल्टीप्लीकेशन चाहिए, तो एफ आई यू आई की करते हैं मल्टीप्लाई। फ्रीक्वेंसी कहाँ है, ये रही, इसकी इससे करो 15 टू जा, फिंगर रख के करना, गड़बड़ नहीं होगी। 15 टू जा माइनस का 30, 110 की माइनस वन से करेंगे तो माइनस का 110, 135 की 0 से की तो 0, 115 की 1 से की तो 115 और 25 टू जा 50। नेगेटिव वैल्यूज को अलग ऐड कर लो, पॉजिटिव वैल्यूज को अलग। इनका सम कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे 165 और यहाँ पे कितना हो गया इनका 140, वो भी माइनस का। इन दोनों का सम चाहिए अब हमें, summation F I U I. 165 में से 140 गया तो हमारा कितना आ गया 25। क्लियर है। समेशन एफ आई चाहिए डिनोमिनेटर में, तो समेशन एफ आई देख लेते हैं भाई, इनका सम करेंगे तो कितना आएगा हमारा 400। ठीक है, वैल्यू पुट करते हैं। X bar is equal to A की वैल्यू 57 प्लस में समेशन एफ आई यू आई कितना है 25 डिवाइडेड बाय 400 मल्टीप्लाई बाय एच की वैल्यू क्या है 3। 25 वन जा 25, 16 पे कट गया हमारा, तो x bar is equal to क्या आ गया 57 प्लस थ्री बाई सिक्सटीन है, 3 को 16 से डिवाइड करो, पहले डिवाइड नहीं हो रहा, 0.30 हो गया, 16 वन जा 16, 14 बचा 140 हो गया, फिर जाएगा 8 पे और फिर गया 7 पे। तो x bar is equal to क्या आ गया 57 को इसमें ऐड कर दो 57.187। अब हमें 2 डिजिट्स तक लिखना है अपना, तो यहाँ पे 7 को क्या करेंगे हम राउंड ऑफ करेंगे और यहाँ पे एक ऐड हो जाएगा, तो x bar is equal to क्या हो जाएगा 57.19। This is the answer. घबराओ मत, बताऊंगा क्यों ऐड हुआ। यहाँ पे देखो अगर डिजिट हमारी 5 से ग्रेटर है तो नेक्स्ट वाली वैल्यू में राउंड ऑफ करते टाइम एक ऐड हो जाता है। 7 है, 87 नियर अबाउट 90 के है, तो इसलिए एक ऐड हो गया, ये 9 बन गया। अगर यहाँ पे बच्चों 1 होता, 2 होता, 3 होता या 4 होता, 5 से कम होता, तो हम इसको डायरेक्टली हटा देते और हम इसको 0.18 ही रहने देते। समझ में आ गई बात, क्लियर है। क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं क्या है। The table below shows the daily expenditure on foods of 25 households in a locality. यहाँ पे हमें एक डेटा गिवन है, किसका, डेली एक्सपेंडिचर, डेली खर्च होने वाले रुपीज का, किसका, 25 हाउसेज का। Find the mean daily expenditure on food by a suitable method. तो आपको यहाँ पे मीन एक्सपेंडिचर फाइंड आउट करना है बाय सूटेबल मेथड यूज करते हुए। भाई हम कर रहे हैं इसको तीनों मेथड से क्योंकि एग्जाम में कुछ भी पूछ लिया जा सकता है, कोई भी मेथड। तो हम इसको यहाँ पे करने वाले हैं Step Deviation Method से। अदर टू मेथड्स की वीडियो आपको प्लेलिस्ट या फिर आई बटन पे मिल जाएगी। सबसे पहले देखो हमारा जो डाटा गिवन है वो हमें इंटरवल की फॉर्म में दे रखा है, ठीक है, और नंबर ऑफ हाउस होल्ड्स मतलब फ्रीक्वेंसी हमें ये मेंशन है। अब यहाँ पे जो भी इंटरवल है हमारा एक्सआई जो है फिक्स नहीं है कोई भी, तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले एक्सआई की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, lower class plus upper class divided by 2 करके।
लोअर वैल्यू और अपर वैल्यू को दोनों को ऐड करेंगे, 2 से डिवाइड करेंगे। 100 और 150 कितना हो गया 250, 250 को 2 से डिवाइड किया तो हमारा क्या हो गया 125। 150 और 200 को ऐड करो कितना हो गया 250, 250 को 2 से डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, यहाँ पे 250 नहीं 350, 350 को 2 से डिवाइड करेंगे 175। ऐसे इनकी मिड वैल्यू लिखते चले जाओ 225, फिर 275, फिर 325। आ गई एक्स आई की वैल्यू। अब लिखते हैं अपना Step Deviation का formula. Step Deviation, Step Deviation का फॉर्मूला क्या होता है, X bar is equal to A plus sigma या फिर summation F I U I divided by summation F I multiply by H. अब यहां पे मुझे ए की वैल्यू, यू आई की वैल्यू और एच की वैल्यू चाहिए। तो सबसे पहले देखो ए क्या होता है। ए होता है हमारा एज्यूम की हुई वैल्यू। ये भी जो एक्स आई की वैल्यूज है ना, इनमें से मिड वैल्यू को मान लो ए, ये मान ली हमने ए। ए तो आ गया भाई, A is equal to 225। अब बात करते हैं एच की। एच क्या होती है, हाइट ऑफ क्लास। जितना भी इनके बीच में डिफरेंस है वो होगी हमारी हाइट ऑफ क्लास। 150 और 100 के बीच में कितने का डिफरेंस है, 50 का, तो एच हो गया हमारा 50। अब यू आई निकालना है। यू आई किसके इक्वल होता है बच्चों, X I minus A divided by H के। X I minus A divided by H निकालते हैं। देखो यहाँ पे एक वैल्यू निकाल के दिखाते हैं आपको यू आई की is equal to X I कितना है हमारा 125 माइनस ए की वैल्यू क्या है 225 डिवाइडेड बाय एच कितना है हमारा 50। 125 में से 225 गया तो कितना आ गया माइनस का 100 डिवाइडेड बाय 50। 50 से इसको डिवाइड किया तो कितना आ गया बच्चों माइनस का 2, तो ये आ गया माइनस टू। यहाँ आएगा माइनस वन, ये आएगा जीरो, ये आएगा वन, ये आएगा टू, ऐसे करना है। आ गई वैल्यूज। अब चाहिए हमें एफ आई यू आई की मल्टीप्लाई, क्योंकि न्यूमरेटर में एफ आई यू आई की मल्टीप्लीकेशन चाहिए। ये एफ आई है और ये यू आई है। फोर टू जा माइनस एट, फाइव वन जा माइनस फाइव, ट्वेल्व की जीरो से जीरो, टू की वन से टू, टू टू जा फोर। नेगेटिव वैल्यूज का सम कितना है यहाँ पे माइनस थर्टीन है, ये फोर और टू सिक्स है। तो यहाँ पे summation F I U I कितना आया बच्चों हमारा, थर्टीन में से सिक्स गया तो माइनस का सेवन। ठीक है, डिनोमिनेटर में चाहिए समेशन एफ आई, इसका sum sigma F I is equal to twenty five families थी तो ट्वेंटी फाइव इसका सम आएगा। वैल्यूज को करते हैं फॉर्मूले में put, X bar is equal to A की जगह टू ट्वेंटी फाइव प्लस में summation F I U I कितना है माइनस का seven divided by summation F I कितना है ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई एच कितना है बच्चों हमारा यहाँ पे एच है हमारा फिफ्टी।
25 वन जा 25, 25 टू जा 50, तो x bar is equal to क्या आ गया? 225, सेवन टू जा 14, तो माइनस का 14। एक्स बार मीन जो आ गया वो कितना आ गया? 211 रुपीज। ये आ गया हमारा डेली का mean expenditure. This is the answer. Question number 7 देखते हैं क्या है। To find out the concentration of SO2 in the air, the data was collected for 30 localities in a certain city. किसी शहर की 30 लोकेलिटीज का डेटा हमने यहाँ पे कलेक्ट किया है। वहां पे एयर के अंदर जो SO2 प्रेजेंट है ना, उसका डेटा इन पार्ट्स पर मिलियन हमें यहाँ पे टेबुलर फॉर्म में दे रखा है। Find out the mean concentration of SO2 in the air. तो हमें मीन कंसंट्रेशन यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। कैसे करेंगे देखते हैं। इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे करने वाले हैं Step Deviation Method से, क्योंकि तीनों मेथड आने चाहिए एग्जाम में, कोई भी मेथड आपका पूछा जा सकता है। और मैं तीनों मेथड्स आपको हर एक क्वेश्चन के करवा रहा हूं। लिंक आपको आई बटन पे भी और प्लेलिस्ट में जाके मिल जाएगा। सबसे पहले देखो, हमें जो डाटा दे रखा है वो इंटरवल की फॉर्म में है, ठीक है। एक्सआई की वैल्यू जो है वो हमें इंटरवल की फॉर्म में दे रखी है। तो हमें सबसे पहले क्या फाइंड आउट करना है? फिक्स एक्सआई फाइंड आउट करना है। कैसे निकलेगा? Lower class plus upper class divided by 2 करके। यहां पे देखो, हम इन दोनों को अगर ऐड करें और फिर 2 से डिवाइड करें तो वैल्यू क्या आएगी? 0.02 आएगी। इन दोनों की मिड वैल्यू क्या आएगी? 0.06 आएगी, फिर 0.10 आएगी, फिर 0.14, फिर 0.18 और 0.22। ये इन सब इंटरवल्स की मिड वैल्यू हमारे पास आ चुकी, ठीक है। दूसरी बात, Step Deviation Method का फॉर्मूला क्या होता है? Step Deviation, सबसे पहले फॉर्मूला लिखेंगे बच्चों, x bar is equal to A plus summation F I U I divided by summation F I multiply by H. अब ये एच क्या होता है, यू आई क्या होता है, ए क्या होता है, क्योंकि इनकी वैल्यू के बिना तो हम कर ही नहीं सकते। सबसे पहले देखते हैं ए क्या होता है। ए होती है बच्चों हमारी एज्यूम की हुई वैल्यू। जो भी एक्स आई की वैल्यूज है ना, उनके मिड में से, नियर अबाउट मिड में से कोई भी वैल्यू को आप एज्यूम कर लो अपनी मीन। जैसे 0.12 भी सिलेक्ट कर, 10 सिलेक्ट कर सकते हो या 0.14 कर सकते हो, कोई भी कर लो। तो हम ए को मान लेते हैं 0.14। आप 0.10 से भी निकाल के देखना, आंसर सेम आएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ए एज्यूम्ड वैल्यू हो गई हमारी 0.14। अब बात आती है एच की। एच होती है height of the class interval. यहां पे बच्चों देखो, height of the class interval क्या है हमारी, 0.00 से लेके 0.04। तो हाइट क्या हो गई हमारी 0.04, upper class minus lower class करके, ठीक है। अब यूआई क्या होगा? ui is equal to होता है बच्चों हमारा xi minus A divided by H.
क्या होता है? X I minus A divided by H. अब ये यू आई कैसे निकले, ध्यान से देखो। पहले वाले का यू आई निकाल के देखते हैं। एक्स आई की वैल्यू क्या है, 0.02 माइनस में ए क्या माना है हमने 0.14 डिवाइडेड बाय एच की वैल्यू क्या है बच्चों, 0.04 है। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, 0.02 में से 0.14 गया तो माइनस का 0.12 डिवाइडेड बाय 0.04। इससे इसको डिवाइड करेंगे तो हमारी वैल्यू जो आएगी वो कितनी आ जाएगी, यहाँ पे 3 आ जाएगी माइनस का। कितनी आ जाएगी, माइनस का 3। ठीक है, इस तरीके से वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पे यू आई की वैल्यू क्या आएगी, माइनस का 3, फिर आएगी यहाँ पे माइनस टू, फिर आएगी माइनस वन, फिर जीरो, फिर वन, फिर टू। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, एफ आई यू आई की मल्टीप्लाई। ये हमारी फ्रीक्वेंसी है, ये हमारी यू आई की वैल्यू आ गई, इनकी मल्टीप्लाई करेंगे। फोर थ्री जा कितना हो गया हमारा यहाँ पे माइनस का ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व आ गया। नाइन टू जा एटीन, माइनस का एटीन आ गया। नाइन वन जा नाइन, माइनस नाइन आ गया। टू जीरो की जीरो, फोर वन जा फोर आ गया, टू टू जा फोर आ गया। नेगेटिव वैल्यूज को अलग ऐड कर लो, एटीन और ट्वेल्व थर्टी और थर्टी नाइन, माइनस का थर्टी नाइन और फोर और फोर क्या हो गया एट। तो समझो आएगा summation F I U I is equal to minus का आ गया थर्टी वन। समझ में आ गया होगा, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी का सम देखना है हमें। फ्रीक्वेंसी का sum summation of F I is equal to thirty localities की बात थी तो थर्टी आएगा। फॉर्मूले में पुट करते हैं value, X bar is equal to A की वैल्यू क्या है बच्चों 0.14 प्लस में summation of F I U I क्या है माइनस का thirty one divided by thirty और मल्टीप्लाई बाय 0.04। ठीक है, अब देखते हैं next, X bar is equal to 0.14। अब ये देखो कैलकुलेशन थोड़ी डिफिकल्ट लग रही होगी आपको, इसको बिल्कुल सिंपल कर देते हैं। इसको पॉइंट को हटाओ और यहां पे क्या हो गया हमारा 100 आ गया नीचे, क्योंकि पॉइंट के बाद टू डिजिट थी, जीरो हट गई हमारी। फोर से इसकी मल्टीप्लाई कर लो, फोर वन जा फोर, यहाँ पे माइनस का साइन आ जाएगा, फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा twelve, one twenty four divided by three thousand. ठीक है, अब इसको थ्री से डिवाइड कर लो, अब सिंपल हो गया ना थोड़ा सा। यहाँ पे क्या हो गया हमारा वन थाउजेंड, थ्री से इसको डिवाइड करो, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री वन जा थ्री, फिर टेन हो गया और फिर क्या आ गया पॉइंट में थ्री, फोर्टी वन पॉइंट थ्री आ गया मेरे पास, आ गया ना फोर्टी वन पॉइंट थ्री। अब यहां पे क्या आ जाएगा, X bar is equal to zero point one four minus में, नीचे देखो कितनी जीरो है बच्चों, तीन जीरो हैं, थ्री जीरोज, तो पॉइंट हमारा थ्री प्लेस शिफ्ट हो जाएगा लेफ्ट में, तो यहां पे क्या हो जाएगा ये हमारा zero point zero four one three. ध्यान से देखो पॉइंट यहां पे आया दो डिजिट, एक और शिफ्ट करना है तो यहां पे हम जीरो लगा देंगे, तो ये क्या बनेगा zero point zero four one three. अब यहां पे X bar is equal to आ गया 0.14 में से 0.0413 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो मेरा आ जाएगा 0.0987।
अब यहाँ पे 7 है, 5 से बड़ी डिजिट है तो राउंड ऑफ करेंगे, आगे वाले में एक इंक्रीज हो जाएगा, तो x bar is equal to क्या हो गया बच्चों, 0.099। यहाँ पे 5 से लेस डिजिट होती तो आगे एक इंक्रीज नहीं होता राउंड ऑफ में, 5 से बड़ी डिजिट है तो आगे राउंड ऑफ करते टाइम एक इंक्रीज हो जाएगा। तो ये आ गया मेरा mean data, this is the answer. Question number 9 देखते हैं क्या है। The following table gives the literacy rate in percentage of 35 cities. 35 cities की लिटरेसी रेट हमें यहाँ पे टेबुलर फॉर्म में दे रखी है। Find the mean literacy rate, तो इस डेटा का हमें मीन फाइंड आउट करना है। अब दो method, direct method, assume mean method से हम इस क्वेश्चन को कर चुके हैं। अब इस क्वेश्चन को करेंगे Step Deviation Method से, क्योंकि एग्जाम में कोई भी मेथड पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले इंटरवल देखो, हमें यहाँ पे फिक्स इंटरवल नहीं दे रखा, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, X I is equal to fix value निकालनी है एक्स आई की, lower class plus upper class divided by 2 करके। 45 और 55 को ऐड करो, 2 से डिवाइड करेंगे 50 आ गया। इन दोनों की मिड वैल्यू क्या होगी बच्चों, 60, फिर 70, फिर 80, फिर 90 आ गई एक्स आई की वैल्यू। अब लिखेंगे अपना Step Deviation का formula. Step Deviation, Step Deviation का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, X bar is equal to A plus summation F I U I divided by summation F I multiply by H. ठीक है, एच क्या होता है, यू आई क्या होता है, ए क्या होता है, वो अभी देखेंगे हम। सबसे पहले ए देख लो, ए होती है हमारी एज्यूम की हुई वैल्यू, जो भी हमारी एक्स आई की वैल्यूज है ना उनकी बीच वाली वैल्यू को मान लो ए, एज्यूम्ड वैल्यू। अब ये यू आई कैसे निकले, U I is equal to क्या होता है, X I minus A divided by H, और ये एच होती है हाइट ऑफ द क्लास। कितने कितने का डिफरेंस है बच्चों इनमें, टेन टेन का, तो height of class H is equal to क्या हो गया 10, ए इज इक्वल टू हो गया 70, यू आई की वैल्यू निकाल लेते हैं। एक वैल्यू आपको यहां पे फाइंड आउट करके दिखाता हूं मैं, यू आई कैसे निकलेगा हमारा, X I minus A, X I की वैल्यू क्या है 50, माइनस ए क्या मानना है 70 डिवाइडेड बाय 10, तो कितना हो गया माइनस के 20 बाई 10 करेंगे तो कितना आ गया हमारा माइनस का 2, फिर ये आएगा माइनस का 1, ये आएगा 0, ये आएगा 1, ये आएगा 2। करके देख लेना, यही तो होता है बीच वाली वैल्यू लेने का बेनिफिट, इंटरवल इन पे बिल्कुल इजी बन जाता है। अब हमें चाहिए एफ आई यू आई की मल्टीप्लाई, ये हमारा यू आई है, ये हमारी फ्रीक्वेंसी है, मल्टीप्लीकेशन करेंगे, ध्यान से करना, फिंगर रख के, थ्री टू जा माइनस सिक्स, टेन वन जा माइनस टेन, इलेवन की जीरो से जीरो, एट वन जा एट, थ्री टू जा सिक्स। नेगेटिव वैल्यूज का सम कितना आ गया बच्चों माइनस सिक्सटीन, इनका आ गया 14। तो यहाँ पे summation F I U I कितना आया माइनस का 2, क्योंकि 16 में से 14 गया, माइनस टू आ गया। हमें चाहिए फ्रीक्वेंसी का सम, तो summation F I is equal to क्या आ गया यहाँ पे 35 सिटीज की बात कर रहा है तो 35 आ गया।
अब फॉर्मूले के अंदर पुट करते हैं value X bar is equal to A की वैल्यू क्या है हमारी 70 प्लस में summation of F I U I क्या है माइनस का 2 डिवाइडेड बाय एफ आई क्या है 35 मल्टीप्लाई बाय एच की वैल्यू क्या है 10। 5 से कट करो, 5 सेवन जा 35, 5 टू जा 10। X bar is equal to क्या आ गया 70 माइनस टू टू जा फोर बाय सेवन। सोल्व आउट कर लो इसको, X bar is equal to 70 minus 4 को 7 से डिवाइड करेंगे, 7 से डिवाइड किया तो 0.40 हो गया, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फिर फाइव बचा सेवन, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन। तो X bar is equal to क्या आ गया, 70 में से 0.57 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 69.43। This is the mean literacy rate, this is the answer. आ गया समझ में Step Deviation Method से कैसे करना है। कोई भी प्रॉब्लम लगे स्क्रीनशॉट आप मुझे सेंड करेंगे व्हाट्सएप पे, कोई भी दिक्कत हो, कोई किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम लगे आप मुझे बता सकते हैं। आप अपने चैनल को ग्रो करने में हेल्प कीजिए, मैं आपका सपोर्ट करूंगा। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.